Hello viewers, welcome to my channel. Friends, आज की क्लास में आप सीखेंगे, जैसे मैंने पिछली क्लास में आपको जो हमारी अंडरवियर है बेबी की, उसके बारे में मैंने पूरा ड्राफ्टिंग और पूरा फॉर्मूला समझाया था। तो आज के वीडियो में हम पेपर पर ड्राफ्टिंग करना सीखेंगे और कटिंग करना सीखेंगे। उसके लिए हम थोड़ा मेजरमेंट के बारे में समझ लेंगे। जैसे ये हमारी अंडरवियर बनेगी ट्वेंटी हिप की, तो इसमें लंबाई हमारी कैस, कैसे आएगी, ट्वेंटी हिप के हिसाब से आएगी, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आपको पूरा समझाया था ब्रीफली। तो लंबाई हमारी आएगी hip divided by three plus two. जैसे हिप हमारी ट्वेंटी है, डिवाइड किया थ्री से प्लस किया टू और ये हमारा आ गया सेवन। यहाँ पे ट्वेंटी को थ्री से डिवाइड किया तो यहाँ हमारा सिक्स पॉइंट कुछ आता है, तो हमने यहाँ सेवन ले लिया, प्लस उसमें टू कर दिया तो यहाँ हमारा नाइन हो गया। तो ये लेंथ हमारी आई इस अंडरवियर की नाइन इंच। ट्वेंटी हिप के हिसाब से हमारी नाइन इंच लेंथ आएगी। चौड़ाई हमारी जैसे हिप हमारा है और डिवाइड करना है चार से और प्लस करना है एक, तो यहाँ हिप हमारी ट्वेंटी है तो ट्वेंटी डिवाइडेड बाय चार प्लस वन, तो चार को हमने ट्वेंटी से डिवाइड किया फाइव आया, उसमें हमने प्लस किया वन तो हमारा टोटल सिक्स आ गया। तो चौड़ाई हमारी यहाँ पे सिक्स इंच आएगी। अब ये शेप के लिए लेना है तो यहाँ पे हमारी हिप ट्वेंटी है, ट्वेंटी को डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से, यहाँ पे हमारा वन हो जाएगा प्लस इसमें। अब इसको हमने हिप से डिवाइड किया ट्वेंटी को ट्वेल्व से, तो हमारा वन पॉइंट कुछ आया, तो प्लस उसमें हमने वन किया तो यहाँ पे हमारा प्लस करके टू पॉइंट टू आ गया शेप के लिए, जहाँ हम दो भी ले सकते हैं। इस तरह से ट्वेंटी का हिप लेने के लिए हमारा ये फॉर्मूला लगेगा। अब मैं पेपर पे फोल्ड करके बताऊंगी, यही साइज मैंने जो बताया है आपको ट्वेंटी हिप का, यही हमारा बनेगा। तो ये मैंने पेपर लिया है, सिंगल है हमारा, ये मैंने यहाँ से इस तरह से सिंगल पेपर लिया है। ऐसे ही हम कपड़े पर भी इसी तरह कट करेंगे। तो ये पेपर हमारा यहाँ से एटीन इंच है और ये हमारा यहाँ से ट्वेल्व इंच है। ये हमारा इसी ट्वेंटी हिप के साइज से बनेगा। इस पेपर को हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, ये हमारा एक फोल्ड हो जाएगा। ये हमारा इस तरह से फोल्ड करके डबल हो गया। अब ये दो फोल्ड में है पेपर, इस तरह से हम करेंगे तो ये हमारे चार फोल्ड हो जाएंगे, इससे हम बोलते हैं चार फोल्ड। अब ये हमारी फोल्डेड साइड है और ये हम इस तरह से ऐसे रख लेंगे पेपर को। ये फोल्डेड साइड है हमारी, ये ओपन साइड है। जैसे हम मेजरमेंट भी साथ में रखेंगे तो जैसे लंबाई हमारी है नाइन इंच, देखिए हमारी नाइन इंच आ गई, और चौड़ाई हमारी है सिक्स इंच, यहाँ से हमारी सिक्स इंच आ गई।
ये हमारे शेप के लिए है, ये हमारी दो इंच आएगी तो ये हमारे यहाँ पे आएगी। ये हमारा ओपन स्पेस है, यहाँ पे हम दो इंच लेंगे इस तरह से। अब ये डायग्राम है, ये हमारा यहाँ से कट आएगा तो ये हम कितना लेंगे, जैसे ये हमारी लंबाई है नाइन इंच, तो इसका हम हाफ लेंगे, साढ़े चार इंच। ये साढ़े चार इंच है, इसको हम इस तरह से स्ट्रेट कर लेंगे। और ये हमारी शेप का निशान है, इसको हम इस तरह से यहाँ से इस निशान को ऐसे मिला लेंगे। अब ये निशान है हमारा कट का, यहाँ से हमारा जितना है उसका हम हाफ लेंगे, ये हाफ ले लिया और यहाँ से अंदर को हम आधा इंच ऐसे ले लेंगे। ये पॉइंट है, यहाँ से राउंड में मिलाते हुए ये यहाँ से हमारा ये बैक का कट आ गया। हम फ्रंट के लिए लगाएंगे तो फ्रंट के लिए हमारा पौन इंच आएगा, तो पौन इंच हम एक से कम लेंगे। इसको भी हम इस तरह से यहाँ से ऐसे शेप दे देंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट हो गया और ये हमारा बैक साइड का कट हो गया। जैसे आपने देखा होगा कि जैसे हमारी जो अंडरवियर होती है उसका बैक पार्ट हमारा बड़ा होता है और फ्रंट का हमारा छोटा होता है, तो ये कट हमारा उसी तरह से आएगा ऐसे। इसके बाद यहाँ से हमें कट देना है, ये हमारी ओपन साइड है, यहाँ से हमें आधा इंच लेना है और ये निशान और ये निशान दोनों को इस तरह से मिला देंगे। ये हमारा ड्राफ्ट बन गया है। इसी तरह से हम कट कर लेंगे। जैसे पहले हम ये बैक का जो हमारा ये लगाया है शेप, इसको हम ऐसे कट करेंगे और ये हमारा पूरा ही इस तरह से कट कर लेंगे। और यहाँ से हमारा ये फोल्डेड है, इसको भी हम कट कर लेंगे। ये हमारा जैसे दो पार्ट बन गए हैं इस तरह से, और ये हमारा फ्रंट पार्ट है, तो इसकी कटिंग हमें निकाल के इस तरह करनी है। जैसे ये कटिंग है, ये हमारी शेप है, इसको हम इसी तरह राउंड में काट लेंगे। ये हमारा फ्रंट पीस इस तरह से बन गया है। ये हमारा बैक है, ये देखिए हमारा इस तरह से इतना हमारा ये अंदर को आया है कट। ये पेपर पे हमारी कटिंग हो गई है। अब हम कपड़े पे कट करेंगे। तो जैसे कि हम बिगिनर हैं सिलने में, जैसे सिलाई में, तो हमें डायरेक्ट कपड़े पर काटेंगे तो कपड़ा भी हमारा ख़राब हो सकता है, इसलिए हम स्टार्टिंग में पेपर पे कटिंग करना सीखते हैं। अब ये कपड़ा भी मैंने इतना ही लिया है जितना हमारा पेपर का था, बारह इंच है यहाँ से, यहाँ से हमारा ये एटीन इंच है। इस कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर से एक और फोल्ड कर लेंगे और ये हम इस तरह से कपड़े को रखेंगे। ये हमारी फोल्डेड साइड है, ये ओपन है।
अब यहाँ पर मैं ये बैक का पार्ट लूँगी क्योंकि फ्रंट का हमें बाद में कटिंग करनी है उसकी। तो ये पार्ट मैंने लिया है, इसको हमने फोल्डेड पार्ट है यहाँ, और ये कपड़े का भी हमारा फोल्डेड है, इस तरह से रख लेंगे। ये एकदम बराबर करके मैंने रख लिया है। अब ये चौक की हेल्प से हम इस तरह से इसे ड्रॉ कर लेंगे कपड़े पे। ये हमारा इस तरह से ड्रॉ हो गया है। अब फ्रंट की हम कट लगाएंगे तो यहाँ से हमें इस तरह से ऐसे लगा लेनी है। ये फ्रंट की शेप लगा ली है। अब ये हम कट कर लेंगे। पहले हम ये बैक वाला ही कट करेंगे। कपड़े को ऐसे हमें दबा के रखना है कि कपड़ा हमारा हिले ना। और ये कट भी हम लगा लेंगे। और ये हमारा फोल्ड है यहाँ से, इससे भी हम कट कर लेंगे। ये दोनों पीस हमारे कट गए हैं। अब ये पीस उठाएंगे और ये हम अंदर की साइड है, ये हमारी फ्रंट पीस है, इसे भी हम इस तरह कट कर लेंगे। जैसे ये हमारा है ऐसे हम ये कट कर लेंगे। baby underwear हमारी कट के रेडी हो गई है। अब हम सिलेंगे। जैसे ये पीस मैंने सीधी साइड हमारी इस साइड है, अब ये दूसरा पीस रखेंगे तो ये सीधी साइड ऐसे आएगी, इस तरह से रखेंगे। हम सिलाई करेंगे। जैसे ये पार्ट हम पहले सिलेंगे तो यहाँ पर सिलाई लगाती हूँ। ये सिलाई मैंने लगा दी है, डबल सिलाई लगा लेंगे हम। इस तरह से हम खोल के रखेंगे। अब ये हमारी साइड है कट की, यहाँ से हमें फोल्ड करके सिलाई करनी है। जैसे थोड़ा सा हमें फोल्ड करना है ऐसे, और फिर हम इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे और यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे। ये पूरे में यहाँ तक सिलाई लगाती हूँ। ये सिलाई मैंने लगा दी है, दूसरी तरफ भी हमारी सिलाई लग गई है। अब इस तरह से हम इसे डबल कर लेंगे ऐसे उल्टा साइड से। इसके बाद ये ओपन साइड है हमारी, यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे, डबल सिलाई लगा लेंगे इस साइड में भी। ये सिलाइयाँ मैंने लगा दी है। ये सिलाई वाली साइड है तो यहाँ से हमें सिलना है। पहले तो हम थोड़ा सा फोल्ड करके यहाँ से सिलाई लगा लेंगे, क्योंकि हम सिलाई में बिगनर हैं तो फोल्ड करते हमें थोड़ा दिक्कत आएगी। तो पहले हम इतना फोल्ड करके यहाँ पूरे में सिलाई लगा लेंगे। ये सिलाई इस तरह से लगा दी है, थोड़ा सा फोल्ड किया है ये। अब हम या एक इंच आधा इंच फोल्ड करेंगे। जैसे ये हमारी इलास्टिक है, इसके हिसाब से हमें फोल्ड करना है जितनी ये हमारी इलास्टिक है, तो इतना आधा इंच तक हमारा ये फोल्ड होगा। तो यहाँ पे हम इलास्टिक रख के भी देख सकते हैं। तो ये हम इस तरह से कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। ये इस तरह से फोल्ड हो गया।
ये मैंने फोल्ड कर दिया है, यहाँ पे हम आयरन करके भी कर सकते हैं, तो में भी हमें इजी रहेगा। तो ये हमारा इस हिसाब से फोल्ड हुआ है, इस इलास्टिक के हिसाब से। अब हमें सिलाई लगानी है, तो जहाँ से हम एक या डेढ़ इंच छोड़ लेंगे, इतने पार्ट में हमारी सिलाई नहीं लगेगी। बाकी हम यहाँ से लेके ये राउंड में यहाँ तक सिलाई लगाएंगे, यहाँ से हम इलास्टिक डालेंगे। ये मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब ये ओपन स्पेस है, यहाँ पे हमारी इलास्टिक आएगी, तो यहाँ पे हमें इलास्टिक डालनी है। इलास्टिक कितनी डालेंगे, जैसे ये हमारी हिप टेन इंच है, यहाँ से टेन टेन ट्वेंटी इंच है, ट्वेंटी में से हम चार इंच लेस कर देंगे तो बचा हमारा सिक्सटीन इंच। तो ये हम सिक्सटीन इंच लेंगे। ये मैंने सिक्सटीन इंच ली है। तो जैसे हमारा जितना भी हिप होता है उससे चार या पाँच इंच हम कम रखते हैं। किसी भी चीज़ में हमें डालनी है इलास्टिक। इस इलास्टिक का एक कोना हम इस तरह से ये सेफ्टी पिन में डाल लेंगे और ये मैंने ओपन स्पेस रखा है, यहाँ से हम नाड़े की जैसे इसे डालेंगे। ये इस तरह से नाड़े के जैसे डाल दी है। अब यहाँ से हम देख लेंगे बराबर आए, थोड़ा उसमें पलटी ना हो गया हो हमारा ये, तो ये हमारा बराबर है। अब ये है हमारे दोनों पीस एक दूसरे के ऊपर रखेंगे, इस तरह से आधा इंच ऐसे रख लेंगे और यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे। यहाँ तीन चार सिलाई लगाएंगे जिससे ये हमारा मजबूत हो जाए। ये सिलाई हम इस तरह से लगाएंगे। अब ये है इलास्टिक, इसको हम इस तरह से बराबर कर लेंगे। ये इस तरह खींच के ये कपड़ा हमारा बराबर हो जाता है। अब ये हमारा ओपन स्पेस है, यहाँ भी हम सिलाई लगा के इसको बंद करेंगे। सिलाई मैंने लगा दी। अब हम अंडरवियर को सीधा करेंगे। देखिए बेबी की अंडरवियर बनके हमारी एकदम रेडी हो चुकी है। देखिए कितना इजी है इस अंडरवियर को बनाना। तो स्टार्टिंग में हम ऐसे ही छोटी छोटी चीज़ें सीखेंगे तो हमारा हाथ एकदम अच्छा बन जाएगा सिलाई में। फ्रेंड्स, baby underwear हमारी बनके रेडी हो गई है। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है या आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको थोड़ा भी यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो बेल बटन भी दबा लें, जिससे कि मेरे अगले आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाएंगे। इंस्टाग्राम पे भी आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।